स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। Electronic Mechanic Theory की सीरीज से आज आपके लिए हम Part-6 लेके आए हैं। 25-25 क्वेश्चन की सीरीज है, तो आज आप इसमें स्टडी करेंगे 125 से लेके 150 तक के क्वेश्चन। तो अगर वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 126 है, What is the name of the procedure carried out to ensure the trustworthy standard of the measuring instrument? मापने वाले उपकरण के भरोसेमंद मानकों को सुनिश्चित करने के लिए की गई प्रक्रिया का नाम क्या है? ये देखिए, इसका ऑप्शन ए है आपका कैलिब्रेशन, ऑप्शन बी है रेंज टेस्ट, ऑप्शन सी है रीअलाइनमेंट, फिर से उसका संरेखण कराना, या ऑप्शन डी है टेस्टिंग स्टैंडर्ड, परीक्षण मानकों का। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा आपका देखिए होगा कैलिब्रेशन। नॉर्मली जितने हमारी मेजरिंग इक्विपमेंट होते हैं उनका टाइम टू टाइम हमें कैलिब्रेशन करना पड़ता है, जिससे उसमें अगर कोई त्रुटि आ गई हो तो वो हमारा उसे हम सही कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, how the accuracy of amplitude and frequency measured by CRO is checked. CRO द्वारा मापी गई एम्पलीट्यूड और आवृत्ति की सटीकता कैसे जांची जाती है? तो इसका ऑप्शन ए है आपका by sine wave signal, sine wave signal द्वारा, ऑप्शन बी है आपका by function generator, function generator द्वारा, या ऑप्शन सी है आपका बाई कॉम्प्लेक्स वेव फॉर्म, जटिल तरंग रूप से कॉम्प्लेक्स वेव फॉर्म के द्वारा, या ऑप्शन डी है आपका by built in calibration signal, उसमें बिल्ट इन जो कैलिब्रेशन सिग्नल रहता है उसके द्वारा। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा आपका होगा बिल्ट इन कैलिब्रेशन द्वारा। सीआरओ में जो होता है उसकी एम्पलीट्यूड और आवृत्ति की सटीकता एक्चुअली उसके अंदर बिल्ट इन कैलिब्रेशन होता है, उसके द्वारा चेक किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 128 है, which bonding material is used for soldering a joint. किसी जॉइंट को टांका लगाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है आपका ऑयल, तेल, ऑप्शन बी है आपका फ्लक्स, ऑप्शन सी है एसिड मतलब अम्ल, या ऑप्शन डी है ग्रीस। तो इसका सही ऑप्शन आपका होगा ऑप्शन बी फ्लक्स। हम नॉर्मली सोल्डरिंग के लिए फ्लक्स का यूज करते हैं बॉन्डिंग मटेरियल के रूप में। क्वेश्चन नंबर 129 है, at which temperature the six zero four zero, छः हज़ार चालीस, six zero four zero solder start melting. किस तापमान पर 6040 सोल्डरिंग मिलना शुरू होता है? ऑप्शन ए है आपका 100 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन बी है आपका 200 डिग्री सेल्सियस, या ऑप्शन सी है 300 डिग्री सेल्सियस, और ऑप्शन डी है 380 डिग्री सेल्सियस। इसका जो सही ऑप्शन है आपका है 200 degree Celsius.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 130, which step is important for soldering a joint. एक जॉइंट को टाँका लगाने के लिए कौन सा कदम सबसे महत्वपूर्ण है? ऑप्शन ए है आपका हीटिंग द जॉइंट, जोड़ को गर्म करना। ऑप्शन बी है कूलिंग द जॉइंट, जोड़ को ठंडा करना। या ऑप्शन सी है आपका पेस्टिंग द जॉइंट, जोड़ को चिपकाना। या ऑप्शन डी है आपका क्लीनिंग द जॉइंट, जोड़ की सफाई करना। तो इसका जो सही ऑप्शन है आपका है हीटिंग द जॉइंट. किसी भी अगर उसको हमें सोल्डरिंग करना है तो सबसे पहले हमें जॉइंट को हीट करना होता है। क्वेश्चन नंबर 131 है, what is the range of temperature used in soldering station. टाँका लगाने वाले स्टेशनों में उपयोग किए जाने वाले तापमान की सीमा क्या है? इसमें देखिए ऑप्शन ए दे रखा है आपका 150 टू 450 डिग्री सेंटीग्रेड, ऑप्शन बी है 450 टू 600 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन सी है 600 डिग्री से 800 डिग्री सेल्सियस, या ऑप्शन डी है 800 डिग्री सेल्सियस से 1000 डिग्री सेल्सियस। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा आपका होगा 150 से 400, यानी 150 डिग्री सेल्सियस से 400 degree Celsius. Question number 132 है, what is the name of the tool. इस टूल का नाम क्या है? यहाँ पे देखिए आपको एक टूल दिया हुआ है, आपसे पूछ रहा है इसका नाम क्या है। तो ऑप्शन ए दे रखा है आपका चोपर टूल, ऑप्शन बी है क्रिम्पिंग टूल, ऑप्शन सी है आपका सोल्डरिंग आयरन और ऑप्शन डी है आपका प्लंजर डी सोल्डरिंग टूल। तो इसका जो सही ऑप्शन है आपका है plunger de soldering tool. Video पूरा देखिएगा और वीडियो के लास्ट में आपको एक बोनस क्वेश्चन भी मिलेगा और उस बोनस क्वेश्चन का आंसर आप अगर कमेंट बॉक्स में देंगे तो हमको बहुत ही अच्छा लगेगा। क्वेश्चन नंबर 133 है, what is the name of the soldering iron tip. टाँका लगाने वाले लोहे की नोक का नाम क्या है? यहाँ पे आपको इमेज में देखिए कि ये दिया हुआ है टाँका लगाने वाली लोहे की नोक, इसका नाम पूछ रहा है क्या है, एक्चुअली इसको क्या कहते हैं। ऑप्शन ए है कोनिकल, ऑप्शन बी है पिरामिड, ऑप्शन सी है चिजल टेपर या ऑप्शन डी है राउंड बेवल। तो इसका जो सही ऑप्शन है आपका है कोनिकल। इस शेप देख के भी आपको पता चला है इसको कोनिकल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 134 है, what is the name of flux used for soldering electronic components. Electronic उपकरणों में इस्तेमाल होने वाले जो टाँका लगाते हैं उस फ्लक्स को क्या कहते हैं? इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के लिए जो इस्तेमाल होने वाला फ्लक्स है टाँका लगाने के लिए उसको क्या कहते हैं बेसिकली? तो ऑप्शन है आपका रेजिन, ऑप्शन बी है रोजिन, ऑप्शन सी है माइल्ड एसिड या ऑप्शन डी है ऑर्गेनिक एसिड। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा आपका वो होगा रोजिन। हिंदी वाले पे मत जाइए, आप इंग्लिश में देख लीजिए, नॉर्मली आपको रोजिन लिख के ही पूछता है इसको, ठीक है। तो इसको आप इंग्लिश पे ज़्यादा फोकस करके पढ़िएगा, रोजिन।
क्वेश्चन नंबर 135 है, how many types of soldering is used for jointing metal surface. धातु की सतहों में शामिल ज्वाइंट करने के लिए कितने प्रकार के टांका लगाने का उपयोग किया जाता है? इसमें देखिए ऑप्शन ए है 2, ऑप्शन बी है 5 या ऑप्शन सी है 4 और ऑप्शन डी है 3। तो इसका जो आपका सही आंसर होगा वो आपका होगा टू, टू इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 136 है, what is the full form of the abbreviation S T, S P D T used in switches. Switch में प्रयुक्त संक्षिप्त नाम एस पी डी टी का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन ए है आपका single phase dual throw, option B है आपका सिंगल पोल सिंगल थ्रो, ठीक है, ऑप्शन सी है आपका सिंगल पोल डबल थ्रो, या ऑप्शन डी है आपका शेयर्ड पोल डबल थ्रो। ठीक है, तो इसमें देखेंगे इसका सही ऑप्शन जो है आपका है single pole double throw. S P D T जो होता है उसका मीनिंग होता है basically single pole double throw. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 137 है, which ratio of tin lead combination is used for electronic component soldering work. Tin lead संयोजन के किस अनुपात का उपयोग इलेक्ट्रॉनिक घटक में टांका लगाने के काम के लिए किया जाता है? इसका ऑप्शन है आपका फोर्टी बाई सिक्सटी, ऑप्शन बी आपका दे रखा two point one one something, option C है आपका सिक्सटी बाई फोर्टी या ऑप्शन डी sixty three by thirty seven. इसका जो सही आंसर है वो आपका है sixty by forty, sixty by forty के रेशियो में यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 138 है, when does the rosin flux melts in a soldering process. टांका लगाने की प्रक्रिया में रोजिन फ्लक्स कब पिघलता है? इसका देखेंगे ऑप्शन ए आपका है after the solder melts, solder के बाद पिघला, पिघलता है। When the solder is melting, जब सोल्डर पिघल रहा है तब पिघलता है। या during the solder is melting, solder के दौरान पिघल रहा होता है साथ में। या ऑप्शन डी है when the solder is heated, जब सोल्डर गर्म किया जाता है। तो इसका सही ऑप्शन है आपका ऑप्शन डी, जब सोल्डर गर्म किया जाता है उस टाइम पे फ्लक्स जो है मेल्ट होता है। क्वेश्चन नंबर 139 है आपका, what is the additional advantage of rosin flux used for soldering electronic components. Electronic घटकों को सोल्डर करने के लिए उपयोग किए जाने वाले रोजिन फ्लक्स का अतिरिक्त लाभ क्या है और एक्स्ट्रा एडवांटेज क्या है, ये आप ये पूछना चाह रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन है आपका इट इज नॉन कंडक्टिव, यह गैर प्रवाहकीय है ऐसा लिखा था बट ये नहीं होगा, एक्चुअली यह अच्छा चालक नहीं है करके होगा इसका answer. It is good conductor, यह अच्छा चालक या कंडक्टर है। ऑप्शन सी है इट इज केमिकल पेस्ट, यह एक रासायनिक पेस्ट है। या ऑप्शन डी आपका इनऑर्गेनिक एसिड इन नेचर, यह प्रकृति में अकार्बनिक एसिड है। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आपका होगा it is non conductive. Rosin flux का एक्स्ट्रा एडवांटेज ये है कि वो नॉन कंडक्टिव होता है। क्वेश्चन नंबर 140 है आपका, what is the full form of the abbreviation D P D T used in switches. Switches में इस्तेमाल होने वाले शॉर्ट फॉर्म डी पी डी टी का संक्षिप्त नाम क्या है? ऑप्शन ए है आपका dual phase dual throw, ऑप्शन बी है double pole direct throw, option C है आपका डायरेक्ट पोल डबल थ्रो, या ऑप्शन डी है आपका डबल पोल डबल थ्रो। देखते हैं इसका सही आंसर है आपका double pole double throw. DPDT का पूरा नाम होता है डबल पोल डबल थ्रो, यानी दो पोल एंड दो थ्रो करके, ठीक। क्वेश्चन नंबर 141 है आपका, how is the soldering method used for joining large metal card. टांका लगाने की विधि का उपयोग बड़े धातु में शामिल होने के लिए जो कैसे, मतलब ये है बेसिकली हिंदी ट्रांसलेशन थोड़ा सा आपको अटपटा सा लग सकता है पढ़ने में, इसलिए इंग्लिश क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा। ये बेसिकली पूछ रहा है कि सोल्डरिंग मेथड यूज किया जाता है लार्ज मेटल में, उसको क्या कहते हैं। तो इसका देखेंगे आप, ऑप्शन ए दे रखा है वेल्डिंग, ऑप्शन बी है ब्रेजिंग, ऑप्शन सी है हॉट सोल्डरिंग, या ऑप्शन डी है सॉफ्ट सोल्डरिंग। इसका सही ऑप्शन होगा आपका ब्रेजिंग, टाँकना। हैवी मेटल्स में जो सोल्डरिंग करते हैं उस, उस मेथड को एक्चुअली हम ब्रेजिंग कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 142 है, how much time is required to make a quality soldered joint using soldering iron. टाँका लगाने वाले लोहे का उपयोग करके एक गुणवत्ता वाले सोल्डर जॉइंट बनाने के लिए कितना समय आवश्यक है। ऑप्शन ए है आपका three to seven second, option B seven to ten second, option C है टेन टू फिफ्टीन सेकेंड, या ऑप्शन डी है फिफ्टीन टू ट्वेंटी सेकेंड। इसका सही ऑप्शन होगा आपका थ्री टू सेवन सेकेंड। हमें तीन से सात सेकेंड लगते हैं एक अच्छा जॉइंट बनाने में। क्वेश्चन नंबर 143 है, which type of soldering is used for electronic circuit. Electronic circuit के लिए किस प्रकार के सोल्डरिंग का उपयोग किया जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। ऑप्शन ए दे रखा आपका ब्रेजिंग, ऑप्शन बी है सॉफ्ट सोल्डरिंग, ऑप्शन सी है हॉट सोल्डरिंग, और ऑप्शन डी है हार्ड सोल्डरिंग। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा आपका होगा सॉफ्ट सोल्डरिंग। इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में नॉर्मली हम सॉफ्ट सोल्डरिंग का इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर 144 है, which tool works on the principle of air suction. Air suction यानी वायु के सक्शन के सिद्धांत पर कौन सा उपकरण काम करता है। इसमें देखिए पहला ऑप्शन है आपका सोल्डरिंग आयरन, दूसरा है सोल्डरिंग विक, तीसरा ऑप्शन है आपका option C D soldering bread, या ऑप्शन डी है आपका डी सोल्डरिंग पंप, ठीक है। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा आपका होगा डी सोल्डरिंग पंप, जो है वो एयर सक्शन प्रिंसिपल पे काम करता है। क्वेश्चन नंबर 145 है, which soldering instrument has hot air blowing facility. किस सोल्डरिंग इंस्ट्रूमेंट में गर्म हवा के ब्लोइंग की फैसिलिटी यानी सुविधा होती है। ऑप्शन ए है आपका सोल्डरिंग आयरन, ऑप्शन बी है सोल्डरिंग स्टेशन, ऑप्शन सी है वेब सोल्डरिंग मशीन, या ऑप्शन डी है आपका टेम्परेचर कंट्रोल्ड सोल्डरिंग आयरन, तापमान नियंत्रित सोल्डरिंग आयरन, ठीक है। इसका सही ऑप्शन आपका होगा सोल्डरिंग स्टेशन, ऑप्शन बी सही ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 146 है, what is produced by the power supply connected soldering iron. टांका लगाने वाले सोल्डरिंग आयरन से बिजली की आपूर्ति से क्या उत्पादित होता है। नंबर एक है फायर, आग, नंबर दो है बी ऑप्शन हीट या गर्मी, नंबर ऑप्शन सी है कूल एयर ठंडी हवा, ऑप्शन डी है वाटर वेपर जलवाष्प। इसका सही ऑप्शन आपका हीट। एक्चुअली जो हमारा पावर सप्लाई जब हम कनेक्ट करते हैं सोल्डरिंग आयरन को तो एक हीट जनरेट होती है, उसी की वजह से हमारा सोल्डरिंग का काम सफल हो पाता है। ठीक है, तो हीट इसका सही ऑप्शन है, जलवाष्प ये सब गलत ऑप्शन है। Option B is the right answer. Question number 147 है, what is the purpose of flux in soldering electronic circuit components. Electronic circuit में फ्लक्स का क्या पर्पज है? जो सोल्डरिंग करते हैं हम इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में तो उसमें फ्लक्स का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन ए है आपका form the oxide layer, oxide परत बनाने के लिए। ऑप्शन बी है reduce the solder cooling time, soldering के कूलिंग समय कम करने के लिए। ऑप्शन सी है आपका increase the melting temperature of solder, soldering के पिघलने के तापमान को बढ़ाने के लिए। या ऑप्शन डी है आपका dissolve the oxide layer on the metal surface, धातु की सतह पर ऑक्साइड की परत डिसॉल्व करने के लिए। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन है आपका ऑप्शन डी, धातु की सतह पर ऑक्साइड परत के लिए, dissolve the oxide layer on the metal surface. हम बार बार आपसे बोलते आ रहे हैं, टेक्निकल जब भी आप एग्जाम या आंसर लिखते हैं तो कोशिश कीजिए इंग्लिश वाले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ने के, क्योंकि उसका मीनिंग ज़्यादा प्रॉपर निकलता है as compare to Hindi. Question number 148 है आपका, which gauge number of rosin cored solder is suitable for soldering medium size joint. Rosin cored cold solder की कौन सी गेज संख्या सोल्डरिंग मध्यम आकार के जोड़ों के लिए उपयुक्त है? ऑप्शन ए है 16 gauge rosin cord, option B है 18 gauge rosin cord, option C है 22 गेज रोजिन कोर्ड या ऑप्शन डी है 24 गेज रोजिन कोर्ड। इसका जो सही ऑप्शन है आपका है 18 गेज रोजिन कोर्ड, 18 गेज का हम इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर 149 है, how the flux residue is removed after soldering a joint. एक जॉइंट टांका लगाने के बाद फ्लक्स के अवशेषों को कैसे हटाया जाता है? ऑप्शन ए है पानी या वाटर, ऑप्शन बी है पेट्रोल, ऑप्शन सी है ऑर्गेनिक फ्लक्स का और ऑप्शन डी है आइसोप्रोपिल एल्कोहल। तो इसका सही ऑप्शन है आपका ऑप्शन डी, आइसोप्रोपिल एल्कोहल के द्वारा हम जो फ्लक्स रहता है उसको रेजिड्यू जो रह जाता है रेसिडुअल, उसको हम रिमूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 150 है आपका, what is the effect of over heating on soldering a joint. एक जॉइंट अगर आप टांका लगा रहे हैं तो उसमें अगर ओवर हीटिंग हो जाए तो क्या उसका प्रभाव होगा? ऑप्शन है आपका कोल्ड जॉइंट, ऑप्शन बी है पुअर वेटिंग, ऑप्शन सी है आपका डल ग्रेनी सरफेस या ऑप्शन डी है आपका फ्लक्स ट्रैप्ड अगेंस्ट लेड।
तो इसका सही ऑप्शन आपका होगा डल ग्रेनी सरफेस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए बोनस क्वेश्चन है। अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो उम्मीद करते हैं आपसे हम इसके आंसर की कमेंट बॉक्स में आप ज़्यादा से ज़्यादा इसका आंसर देंगे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन है आपके लिए, which electrical parameter oppose the flow of electron. कौन सा विद्युत पैरामीटर इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह का विरोध करता है? ऑप्शन ए है आपका पावर, ऑप्शन बी है वोल्टेज, ऑप्शन सी करंट या ऑप्शन डी रेजिस्टेंस। जो भी सही आंसर है आप उसको हमेशा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन आइकॉन पे भी क्लिक कर दें, जिससे कोई भी वीडियो इसकी जो अगली सीरीज आएगी या जो भी वीडियो आएगी वो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ओके, थैंक यू, धन्यवाद।